अल्राइट, चैक इट आउट गाईज, स्वागे दे आपका स्टून टेक में, दोस्ता आज हम कंपेर करेंगे दो किलर स्पेक्स वाले 5G स्मार्टफोन को, जिनका नाम है वीवर आइकू 12 प्रो और वीवर S18 प्रो, तो आज के इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे इनी दोनो मुबैलों की दिस्प्ले के बारे में जिसमें, वीवर आइकू 12 प्रो में आपको 117, 8 इंचिर्स की LTP ए AMOLED दिस्प्ले देखने को मिलेगी, वहीं वीवर S18 प्रो में 6,7, 8 इंचिर्स की AMOLED दिस्प्ले होगी, आइकू 12 प्रो में आपको स्क्रीन डैंसेटी 518PPI देखने लाइट वेट आपको देखने को मिलेगा IQ 12 Pro के comparison में, अगर बात करें refresh rate की तो IQ 12 Pro का refresh rate 144 Hz होगा, वहीं Viva S18 Pro का refresh rate 120 Hz होगा अगर बात करें build quality की तो दोनों mobile का build quality आपको एकदम similar देखने को मिलेगा, दोने ही mobile में आपको front glass और back of frame प्लास्टिक का देखने को मिलेगा, अगर बात करें दोनों mobile के operating system की तो दोने ही mobile में आपको Android 14 operating system देखने को मिलेगा, chip side की बात करें तो IQ 12 Pro में आपको Snapdragon 8 Gen 3 processor देखने को मिलेगा वहीं Viva S18 Pro में आपको Media Day Dimensity 9200 Plus processor आपको देखने को मिलेगा, तो यहाँ पर IQ 12 Pro का processor काफी fast आपको देखने को मिलेगा, Viva S18 Pro के comparison में, अगर बात करें दोनों mobile के graphics की तो IQ 12 Pro में आपको Adreno 750 GPU देखने को मिलेगा, वहीं Viva S18 Pro में आपको Immortalis G715 MC 11 GPU देखने को मिलेगा तो gaming graphics भी आपको IQ 12 Pro के काफी अच्छे देखने को मिलेगे, अगर बात करें card slot की तो दोने mobile में आपको card slot देखने को नहीं मिलेगा, अगर बात करें internal memory की तो IQ 12 Pro में आपको 256 GB, 512 GB और 1 TB के variants देखने को मिलेगे वहीं Viva S18 Pro में आपको 256 GB और 512 GB के variants देखने को मिलेगे, अगर बात करें RAM की तो IQ 12 Pro बस आपको 16 GB में ही देखने को मिलेगा, वहीं Viva S18 Pro आपको 12 GB और 16 GB के variants में देखने को मिलेगा अगर बात करें storage type की तो IQ 12 Pro का storage type UFS 4.0 होगा, वहीं Viva S18 Pro का storage type UFS 3.1 होगा, अब बात करते हैं दोनों mobile के camera segment के जिसमें IQ 12 Pro में आपको 5064 आप 50 मेगा पिक्सल का triple camera setup आपको देखने को मिलेगा वहीं Viva S18 Pro में आपको 5012 आप 50 मेगा पिक्सल का triple camera setup आपको देखने को मिलेगा अगर बात करें selfie camera की तो IQ 12 Pro में आपको 16 मेगा पिक्सल का front camera आपको देखने को मिलेगा और 3.5 mm jack का feature दोनों ही mobile में आपको देखने को नहीं मिलेगा अगर बात करें fingerprint sensor की तो दोने ही mobile में आपको fingerprint sensor under display देखने को मिलेगा अगर बात करें USB port की तो दोने ही mobile में आपको 2.0 TAPC USB port देखने को मिलेगा अगर बात करें infrared port और NFC के तो IQ12 Pro में आपको infrared port और NFC दोनों का ही feature देखने को मिलेगा वहीं Viver S18 Pro में आपको infrared port का feature देखने को नहीं मिलेगा लेकिन NFC का feature आपको देखने को मिल जाएगा अब बात करतें दोनों mobile ओ के battery के जिसमें IQ12 Pro में आपको 5200MHz के LIP battery आपको देखने को मिलेगी अगर बात करें charging की तो IQ12 Pro में आपको 120W की fast charging की feature देखने को मिलेगा वहीं Viver S18 Pro में 80W की fast charging का feature आपको देखने को मिलेगा अगर बात करें color variants की तो IQ 12 Pro में आपको black, red और white color के variants देखने को मिलेंगे वहीं Vivo S18 Pro में आपको black, blue और silver colors के variants देखने को मिलेंगे इंडिया में IQ 12 Pro का price 58,090 होगा वहीं Vivo S18 का price 38,090 होगा तो दोस्तों ये था इन दोनों mobile हो का comparison अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को like share जरूर करना और चैनल को subscribe करके bell notification को भी on कर लेना और comment करके बताने के आपको वीडियो कैसा लगा तब तक के लिए इतना ही मिलते है अगले वीडियो में